हेलो दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप मिस नहीं करेंगे, इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेंगे क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Project Cheetah के बारे में। और इंडिया ने आठ चीते लाए हैं इंडिया में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, खासकर अगर आप यूपीएससी, जेकेपीएससी या किसी भी दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। पूरी इंफॉर्मेशन मैं आपको इस प्रोजेक्ट के बारे में और जो नए आठ चीताज लाए गए हैं इंडिया में उनके बारे में मैं पूरी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी जरूर करें चैनल को सपोर्ट करने के लिए। दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। दोस्तों हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं साल 1947 से, जब इंडिया में लास्ट चीता मर गया, कोरिया डिस्ट्रिक्ट जो अब छत्तीसगढ़ में आता है। और इसके बाद 1952 में इंडिया को डिक्लेयर किया गया एक्सटिंक्ट फ्रॉम चीताज, यानी पूरी तरह से इंडिया में चीता ख़त्म हो गए, इसको डिक्लेयर किया गया था साल 1952 में। इंडिया से चीता ख़त्म होने के बाद साल 2009 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक प्रोजेक्ट बनाया जिसमें ये कहा गया कि हम अफ्रीकन चीताज को अब इंडिया में फिर से री इंट्रोड्यूस करेंगे और इस प्रोजेक्ट का नाम दिया गया Project Cheetah. साल 2008-2009 में जब मनमोहन सिंह गवर्नमेंट थी तो उन्होंने Project Cheetah को अप्रूव किया था और इस सिलसिले में उस वक्त के forest and environment minister Jairam Ramesh cheetah outreach centre South Africa पहुंचे थे अप्रैल 2010 में। लेकिन दोस्तों उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से साल 2013 में चीता को रीइंट्रोड्यूस करने के प्रोग्राम पे स्टे लगाया गया। स्टे के बाद साल 2020 में इस प्रोग्राम को यानी चीता रीइंट्रोडक्शन इन इंडिया के प्रोग्राम को फिर से अलाउ किया गया, यानी अब इंडिया में चीताज को लाया जा सकता था। इस परमिशन के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और Namibia गवर्नमेंट के दरमियान एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया जाता है और इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के अंडर यानी इस एग्रीमेंट के अंडर Namibia से अब आठ चीते इंडिया लाए गए हैं।
दोस्तों, ये जो आठ नए चीते लाए गए हैं, क्या ये इंडिया में बढ़ेंगे, यानी क्या इनकी पॉपुलेशन इंक्रीज होगी, क्या क्या थ्रेट्स इनको हैं, वो भी हम आगे इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आप ये याद ज़रूर रखेंगे कि अगर हम ग्लोबल हैबिटेट ऑफ चीता की बात करेंगे तो चीताज ने अपनी तकरीबन 90 परसेंट हैबिटेट जो है वो खो दी है पिछले 100 सालों में। अब हम बात करेंगे कि चीताज इंडिया कैसे पहुंचाए गए। तो चीताज को बोइंग 747-400 एयरक्राफ्ट में Namibia की कैपिटल विंडहोक से लाया गया। पहले ये ग्वालियर पहुंचे और ग्वालियर के बाद इनको इंडियन एयर फोर्स के चिनोक हेलीकॉप्टर से KNP यानी Kuno National Park, जो कि मध्य प्रदेश की नेशनल पार्क है, वहां पर इनको पहुंचाया गया। Kuno National Park में पहुंचाने के बाद खुद इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इनको Kuno National Park में रिलीज किया। दोस्तों, अब हम बात करेंगे क्या ये चीता सर्वाइव कर पाएंगे इंडिया में या नहीं। तो दोस्तों, याद रखें कि सबसे बड़ा जो थ्रेट है इन चीताज को एक्सटिंक्ट होने का, वो ह्यूमन एक्टिविटी है और जो लगातार बना हुआ है। ह्यूमन एक्टिविटीज़ के अलावा जो इनको दूसरा बड़ा खतरा है वो है लेपर्ड्स का। तो लेपर्ड जो हैं ये चीताज का शिकार करते हैं, चीताज को मारते हैं और यहाँ पर यानी Kuno National Park में लेपर्ड्स भी पाए जाते हैं। तो यहाँ पर इनका जो दूसरा बड़ा खतरा है वो है यहाँ पर जो लेपर्ड्स पाए जाते हैं। जब हम Kuno National Park की बात करते हैं तो यहाँ पर तकरीबन 50 के आसपास लेपर्ड्स हैं और देखा ये गया है कि अफ्रीका में जो लेपर्ड्स हैं वो चीताज का शिकार करते हैं। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए जो ये 50 लेपर्ड्स Kuno National Park में हैं, तो क्या ये इन चीताज के ऊपर हमला नहीं करेंगे, क्या इनका ये शिकार नहीं करेंगे? तो ये भी इनके लिए एक बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। अफ्रीका के गलागड़ी पार्क में एक सर्वे किया गया, एक रिसर्च की गई, जिसमें ये देखा गया कि जो इन चीता के बच्चे होते हैं वो सिर्फ 36% चांस से ही सर्वाइव करते हैं। यानी जो भी बच्चे इन चीता से जन्म लेते हैं तो उनमें से सिर्फ 30 परसेंट 36% बच्चे जो हैं वो ही बच पाते हैं। तो जब 30 परसेंट बच्चे ही बच पाएंगे और उसके बाद जो यहाँ पर जानवर पाए जाते हैं जिनमें राइनाज हो, जिनमें हाइनस हैं या जिनमें लेपर्ड्स हैं या जितने भी बाकी जंगली जानवर हैं, तो ये जो 36 परसेंट बच्चे होंगे ये कितना इन शिकारी जानवरों से बच पाते हैं, ये भी एक देखने की बात होगी।
दोस्तों अब हम बात करेंगे Kuno National Park की। तो Kuno National Park को साल 1981 में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के तौर पर इस्टेब्लिश किया गया। ये श्योपुर और मुरैना डिस्ट्रिक्ट्स में आते हैं जो कि मध्य प्रदेश में आते हैं। और ये जो आठ चीता छोटे छोड़े गए ये श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में छोड़े गए। दोस्तों इसके अलावा याद रखें कि Kuno National Park को नेशनल पार्क का स्टेटस मिला साल 2018 यानी 2018 में। इसके अलावा दोस्तों याद रखें कि नाइनटीन हंड्रेड एंड नाइन्टीज़ में इस नेशनल पार्क को सिलेक्ट किया गया था एशियाटिक लायन रीइंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए। और साल 2009 में इस इसी साइट को सिलेक्ट किया गया, यानी इसी नेशनल पार्क को सिलेक्ट किया गया था चीता रीइंट्रोडक्शन इन इंडिया के प्रोग्राम के लिए। दोस्तों अब हम बात करेंगे नामीबिया की। तो नामीबिया जो है इसका नाम नामीबिया रखा गया है नामिब डेजर्ट से, और नामिब डेजर्ट दुनिया की ओल्डेस्ट डेजर्ट है। नामिब नाम का ओरिजिन नामा है और नामा का मतलब होता है वास्ट प्लेस। और जब हम नामीबिया की बात करते हैं तो नामीबिया के प्रेसिडेंट है हैज जियोन गोब और यहाँ के वाइस प्रेसिडेंट है नानगोलो मोम्बा और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं सारा कुरगुंग जी वाला। नामीबिया की कैपिटल है विंडहोक और यहाँ का सबसे बड़ा एथनिक ग्रुप को कहते हैं ओवम्बो और यहाँ का सबसे बड़ा रिलीजन है क्रिश्चियनिटी 87.9%। नामीबिया की दो करेंसीज हैं जिनमें नामीबियन डॉलर और साउथ अफ्रीकन रैंड। बात करेंगे वापस चीता की, तो चीता दुनिया का सबसे तेज़ भागने वाला लैंड मैमल है और ये ज़्यादातर अफ्रीका और एशिया में पाया जाता है। चीता का साइंटिफिक नाम एसिनोनिकस जेबेटस है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो प्रोजेक्ट टाइगर और इंडिया ने जो आठ नए टाइगर मंगाए हैं नामीबिया से। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें चैनल को सपोर्ट करने के लिए। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इस वीडियो की ये जो पूरी टेक्स्ट फाइल है इसको खुद से पढ़ना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसको खुद अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों आ, करता हूं इसी को इस वीडियो को एंड। आ, मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।